साथियों नमस्कार, हम आपके लिए डेली अलग अलग तरह के केसेस फील्ड वर्क के रिगार्डिंग लेते ही रहते हैं। तो आज ये जो भैंस आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये ज़मीन पर गिरी हुई है और इसको आप देखेंगे तो इसको आईवी सेट लगा हुआ है, यानी कि इसको फ्लूइड थेरेपी दी जा रही है। तो इसके बारे में पूरी जो जानकारी है वो आपके साथ आज शेयर की जाएगी कि क्या ये केस है, कैसे इस केस को डायग्नोस किया जाएगा और क्या इसमें हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं, कौन-कौन से इंजेक्शन कितनी कितनी मात्रा में दिए गए। और ये आप देख सकते हैं कि आफ्टर ट्रीटमेंट के बाद हमें रिज़ल्ट देखने को मिला है, एकदम जादुई इलाज हुआ है। और ये जो वीडियो है ये हमें एक हमारे सब्सक्राइबर हैं राजस्थान से और जो कि एलएसए के पद पर हैं और उन्होंने हमें ये जो वीडियो है ये सेंड किया है। तो आप उन्हीं की जुबानी सुनिए कि उन्होंने इस भैंस में क्या-क्या ट्रीटमेंट किया, कितने एमएल कौन सी दवाई दी और हमें किन-किन बातों का ध्यान देने की ज़रूरत है।
नमस्कार प्यारे दोस्तों, आप लोग स्क्रीन पर इस भैंस को देख पा रहे हैं। ये भैंस को क्या हुआ था, बयाने के छः घंटे बाद ज़मीन पर पड़ गई थी। तो ये क्यों पड़ी? क्योंकि जब ये ब्याई थी तो इसका प्रथम दूध है जिसको हम खीस बोलते हैं, जो एक साथ निकाल लिए थे, जिससे इसके शरीर में कैल्शियम लेवल डाउन हो गया है, जिसे हम Milk Fever नाम की बीमारी बोलते हैं। तो इसको हमने सबसे पहले माइफेक्स चढ़ाया साढ़े चार सौ एम एल आई भी, फिर इसको हमने न्यूरोकाइंड दिया बीस एम एल, ट्राइवेट दिया पंद्रह एम एल, टोनोपोस्ट दिया पंद्रह एम एल, मैनोनेक्स दिया बीस एम एल, डेक्सोना दिया पंद्रह एम एल आई वी, जिससे हमको जादुई रिजल्ट देखने को मिला। क्योंकि दोस्तों इसमें क्या होता है, हम जब भी एक साथ खींच निकाल लेते हैं भैंस का तो उसमें उसके शरीर का कैल्शियम लेवल डाउन हो जाता है, जिससे भैंस की मांसपेशियों में जकड़न आ जाती है, इससे काम नहीं करता है। और जो टेम्परेचर होता है भैंस का जो बिल्कुल डाउन चला जाता है, तो इसका टेम्परेचर भी क्या था, छियानवे डिग्री आ रहा था माइनस में फ़ारेनहाइट में। तो दोस्तों कभी भी एक साथ भैंस का दूध एक साथ ना निकालें, क्योंकि इससे कभी-कभी खतरा रहता है Milk Fever का।
तो साथियों आपने देखा कि किस तरह से इस भाई ने जो वीडियो है वो बनाकर हमें भेजा है। तो फील्ड में आप भी इस तरह की वीडियो बनाकर हमें सेंड कर सकते हैं। अगर आपका ट्रीटमेंट सही है, आपका डायग्नोस सही है और फील्ड में आप एक बेहतर रिज़ल्ट लेकर आते हैं और अगर आपका ये सब कुछ सही रहता है तो आपके बनाई हुई वो वीडियो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कीजिएगा और हम इस यूट्यूब चैनल पर वीडियोस अपलोड करते रहेंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि रिज़ल्ट देखने को मिला है, सिंपल Milk Fever का केस था जो कि पार्चुरेशन के बाद अक्सर हमें गाय भैंस में देखने को मिल ही जाता है। तो इसमें Calcium की जब डेफिशिएंसी हो जाती है तो मेन जो यूज़ में लाते हैं हम वो होता है माइफेक्स। और माइफेक्स की जब कमी पूरी हो जाती है, माइफेक्स यानी कि Calcium की जब इसमें पूर्ति आ जाती है तो एनिमल जो है वो रिकवर हो जाता है। तो ये जो केस था ये Milk Fever का केस था साथियों।